Hello everyone, welcome to our channel Pawan Physics. Last video में हमने Inductor के अक्रॉस वोल्टेज और करंट का रिलेशन देखा था, तो उसमें हमने फाइंड आउट किया कि करंट जो है वो वोल्टेज से 90 डिग्री एंगल पीछे चलता है। फेज डिफरेंस जो होता है वोल्टेज और करंट में वो 90 डिग्री का होता है और करंट जो है वोल्टेज से 90 डिग्री एंगल पीछे चलता है। इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे average power associated with Inductor. Inductor के केस में जो हमारे पास एवरेज पावर जो होती है वो कितनी होती है। जैसे हमारे पास रेजिस्टर के केस में जो हमारे पास एवरेज पावर जो आई थी that is equal to product of virtual value of current and virtual value of voltage. इस केस में Inductor के केस में हमारे पास क्या आएगी देखिए, सेम वैसे ही फाइंड आउट करेंगे जैसे हमने रेजिस्टर के केस के लिए फाइंड आउट किया था। तो सबसे पहले अगर हम बात करें पावर, तो पावर हमारे पास होती क्या है, rate of doing work is known as power. तो Inductor के केस में हमारे पास जो वोल्टेज की जो सप्लाई थी वो कितनी थी, V is equal to V naught sine omega T. Okay, तो करंट की जो एक्सप्रेशन आई हमारे पास, वो करंट के लिए एक्सप्रेशन क्या आई थी, I is equal to I naught sine of omega T minus pi by two. Phase difference जो था करंट और वोल्टेज में 90 डिग्री का, करंट जो था वो वोल्टेज से 90 डिग्री एंगल पीछे चल रहा था। इसी इक्वेशन को अगर मैं लिखना चाहूँ तो कैसे लिख सकता हूँ, I is equal to I naught sine omega T minus pi by two, that is equal to minus के कोस ओमेगा टी। ओके, लिख सकता हूँ। अब, अब अगर मैं किसी भी इंस्टेंट पे पावर देखना चाहूँ, किसी भी इंस्टेंट पे अगर मैं पावर लिखना चाहूँ तो मेरे पास किसके इक्वल होगी, P is equal to V I, यही तो होता है हमारे पास। तो अगर किसी भी इंस्टेंट पे अगर मैं पावर देखना चाहूँ तो मेरे पास किसके इक्वल होगी, P is equal to V, that is equal to V naught sine of omega T and I is equal to I naught cos of omega T minus के I naught cos of omega T. तो power is equal to minus V naught I naught sine omega T cos omega T. Okay, अब मैं आपसे पूछता हूं कि आपको यहाँ पर इसके अंदर इस Inductor के अक्रॉस इस सर्किट में डी टी टाइम के लिए अगर आपको करंट फ्लो कराना है तो आपको कितना वर्क डन करना पड़ेगा। तो आपको कितना वर्क डन करना पड़ेगा डी टी टाइम के लिए, डी टी टाइम के लिए, डी टी टाइम के लिए आपको थोड़ा सा वर्क डन करना पड़ेगा, that is equal to D W. तो डी डब्ल्यू आपके पास पी इंटू डी टी इतना ही होगा। तो आपको डी टी टाइम के लिए कितना वर्क डन करना पड़ेगा, D W is equal to P that is equal to minus V naught I naught, जिस भी किसी भी इंस्टेंट पे देखने के लिए sine of omega T cos of omega T D T. ये आपके पास थोड़े से टाइम डी टी के लिए वर्क डन की वैल्यू आ गई जो आपको इसमें करंट को फ्लो कराने के लिए करना पड़ेगा। अब मुझे चाहिए कंप्लीट साइकिल के लिए, कंप्लीट साइकिल के लिए जीरो से लेकर के टी, टी टाइम तक। तो क्या करना पड़ेगा, अब मेरे को इंटीग्रेट कर दूं, जो भी आपको इस इधर की साइड इंटीग्रेट कर दूं टोटल वर्क डन आ जाएगा जीरो से डब्लू, इधर की साइड आप इंटीग्रेट कर दीजिए जीरो से कैपिटल टी तक। तो इसको आप करोगे वन का with respect to D W, इधर की साइड आपके पास क्या है, डी डब्ल्यू। इसको ऐसे लिख लूँ वन डॉट डी डब्ल्यू, तो वन का with respect to D W आपके पास क्या हो जाएगा, W limit zero to W. इधर की साइड माइनस बाहर ले लूँ, we not I not बाहर ले लूँ, V naught maximum value of voltage, I naught maximum value of current. ये यहाँ पर दिखा भी रखा है जो हमारे पास लास्ट वीडियो में आई थी वैल्यूज। ये आपके पास जो मैंने रिप्रेजेंट कर रखी ब्लैक जो लाइन है वो करंट को शो कर रही है, और ये जो ग्रीन जो डॉटेड जो लाइन है वो वोल्टेज को शो कर रही है। यहाँ पर दिख रहा है वोल्टेज जो है वो करंट से 90 डिग्री एंगल आगे चल रही है। जिस टाइम पे करंट जीरो है वोल्टेज जो है वो अपनी मैक्सिमम वैल्यू पे है। जिस टाइम पे करंट मैक्सिमम है करंट वोल्टेज जो जीरो हो चुकी है, और वोल्टेज की जो वैल्यू जो है वो इस करंट से भी ज़्यादा है। क्यों है? क्योंकि आपके पास जो एक्चुअल है V naught is equal to V I naught is equal to V naught upon X L या ओमेगा एल। ओके, तो यहाँ पर हमारे पास ये आ गया we note I note बाहर ले लिया, अंदर क्या रह जाएगा, जो वेरिएबल है that is equal to sine omega t cos omega t d t. यहाँ पर इसको सोल्व करोगे upper minus lower that is equal to W minus zero, ये आपके पास minus V naught I naught. अब इसको सोल्व करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसको फॉर्मूले में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो फॉर्मूले में कन्वर्ट करने के लिए इसको दो से डिवाइड कर दीजिए और दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो ये आपके पास जो फॉर्मूला बनेगा किसका बन जाएगा, two sine A cos B, two sine A cos B, two sine A cos A, two sine A cos A. ये आपके पास क्या होता है, साइन ऑफ टू ए। ए यहाँ पर क्या है, ओमेगा टी। तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, टू को बाहर ले लूँ, ये आपके पास फॉर्मूला बन गया sine of two omega t. अब इसका इंटीग्रेट कर दीजिए। अब इसको आप इंटीग्रेट करोगे तो आपके पास क्या वैल्यू आ जाएगी, net work done is equal to minus V naught I naught by two sine two omega t with respect to d t. इसका जो इंटीग्रेशन होता है आपके पास क्या होता है, साइन का जो इंटीग्रेशन होता है वो होता है कोस, तो sine two omega t, sine का जो आपके पास इंटीग्रेशन होता है, साइन थीटा का जो इंटीग्रेशन होता है वो आपके पास होता है माइनस के कोस ऑफ थीटा। अब हमारे पास क्या है, sine of two omega t, तो इसका इंटीग्रेशन क्या होगा आपके पास, माइनस के कोस टू ओमेगा टी, और एंगल कितना है यहाँ पर, ये आपके पास with respect to d theta, ये आपके पास with respect to d t. अब ये और है आपके पास two omega t, two omega t का with respect to d t आपके पास कितना हो जाएगा, अपॉन में टू ओमेगा। तो इसका इंटीग्रेशन कितना, माइनस के two omega t divided by two omega. Limit कहाँ से कहाँ तक, जीरो से कैपिटल टी तक। तो माइनस को बाहर ले लूँ, माइनस को बाहर लूँगा, minus minus plus two omega को भी बाहर ले लूँ, तो ये आपके पास कितना आ गया, net work done is equal to V naught I naught by four omega और cos two omega t, cos two omega into capital T minus cos of two omega into zero, upper minus lower, put limit put करने के बाद। तो ये अब आपके पास कितना हो जाएगा जब आप इसको सोल्व करेंगे तो net work done is equal to V naught I naught by four of omega. Omega आपके पास क्या होता है यहाँ पर two pi by T, two pi by T, T से टी कैंसिल, ये आ गया आपके पास कोस ऑफ फोर पाई। तो ये आपके पास कितना बन जाएगा one minus cos of zero कितना वन, माइनस वन माइनस वन कितना हो जाएगा जीरो। तो net work done is equal to आपके पास कितना zero. Net work done zero तो पावर कितनी, power is equal to work done per unit time, rate of doing work is power. तो वर्क डन जीरो तो पावर भी कितनी जीरो। तो यहाँ पर पावर जो एसोसिएट होती है इन केस ऑफ Inductor वो जीरो होती है। एवरेज पावर की वैल्यू कंप्लीट साइकिल के लिए जीरो होती है। ओके, रजिस्टर के केस में जीरो नहीं थी, अब इनमें कंफ्यूज नहीं होना, सारी सारी चीज़ें आपने याद रखनी है। रजिस्टर के केस में क्या थी आपके पास V R M S dot I R M S, but in case of Inductor average power is zero because net work done is zero. यहाँ पे नेट वर्क डन की वैल्यू हमारे पास कितनी है जीरो है, इसलिए पावर कितनी work done upon time that is equal to zero. तो average power associated with Inductor is zero. ये बात हो गई मैथमेटिकल। अब जरा इसको यहाँ से समझने की कोशिश करते हैं, एक्चुअल में मतलब क्या है इसका, एवरेज पावर जीरो है क्या मतलब है, जरा यहाँ से समझिए इसको। अब देखिए हम इसको अब डिवाइड करते हैं पार्ट्स के अंदर, साइकिल में न लेकर के इसको पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, छोटे पार्ट्स में डिवाइड करते हैं क्वार्टर साइकिल के अंदर। टी बाई फोर का टाइम इंटरवल हम लेकर के चलते हैं। तो देखिए एक्चुअल में हो क्या रहा है, सबसे पहले देखिए जीरो से लेकर के टी बाई फोर तक क्वार्टर साइकिल अगर हम उठाते हैं, जीरो से टी बाई फोर, जरा ध्यान से देखिए इसके अंदर, तो यहाँ पर आपके पास क्या है, जीरो से टी बाई फोर के अंदर करंट भी पॉजिटिव है, ओके, और वोल्टेज भी पॉजिटिव है। तो एक्चुअल में जो हमारे पास पावर होती है वो क्या होती है, P is equal to V I. Actual formula तो यही है, P is equal to V I. तो अगर मैं इतने टाइम इंटरवल के लिए देखता हूँ जीरो से टी बाई फोर के लिए, तो जीरो से टी बाई फोर के लिए आपके पास वोल्टेज भी पॉजिटिव और करंट भी पॉजिटिव, तो पावर क्या आएगी आपके पास, positive. Positive multiply by positive, power की वैल्यू क्या होगी आपके पास, पॉजिटिव। जीरो से टी बाई फोर के लिए दिखा रहे हैं अब हम, जीरो से टी बाई टू के लिए नहीं दिखा रहे हैं। रजिस्टर के केस में जीरो से टी बाई टू के लिए दिखाया था हमने ग्राफ, अब ये दिखा रहे हैं हम पावर के लिए जीरो से टी बाई फोर के लिए। तो अब मैं जीरो से टी बाई फोर के लिए दिखाऊंगा तो इसमें पावर मेरे पास कैसी आएगी, पॉजिटिव आएगी। तो अब मैं पावर को दिखा रहा हूँ, इससे ब्लू कलर से ये आपके पास जीरो से T by four, okay, positive में, ठीक है। अब आइए नेक्स्ट केस लेकर के चलिए, टी बाई फोर से टी बाई टू तक क्या हो रहा है, टी बाई फोर से टी बाई टू, ये आ गया आपके पास जीरो से टी बाई फोर। अब टी बाई फोर से चलिए टी बाई टू के ऊपर पहुंचिए। अब क्या हो रहा है इसके अंदर, टी बाई फोर से टी बाई टू के अंदर वोल्टेज देखिए और करंट देखिए। वोल्टेज आपके पास यहाँ पर कैसी है, नेगेटिव। वोल्टेज कैसी है, नेगेटिव। यहाँ पर आपके पास वोल्टेज किसमें जा चुकी है, यहाँ तक देख लीजिए, वोल्टेज जा चुकी है किसके अंदर, ये पार्ट्स अगर मैं बना देता हूँ इंटरवल, ये आपके पास ये वाले इंटरवल, ये जीरो से T by four, T by four से टी बाई टू। तो इसके अंदर वोल्टेज जो है वो नेगेटिव में है, करंट अभी भी पॉजिटिव में है, हालांकि वो डिक्रीज हो रहा है लेकिन करंट है पॉजिटिव में और जो वोल्टेज जो है वो नेगेटिव में। तो वोल्टेज नेगेटिव में, करंट पॉजिटिव में, तो पावर क्या होती है आपके पास, एक्चुअल जो फॉर्मूला है we into आई, तो voltage positive current negative, power कैसी आएगी, नेगेटिव। इस क्वार्टर साइकिल के अंदर आपके पास पावर कैसी आएगी, नेगेटिव। तो इसमें दिखाना चाहूँ तो आपके पास पावर कैसी, नेगेटिव। ओके, अब नेक्स्ट चलिए T by four, T by two से थ्री टी बाई फोर के लिए, टी बाई टू से थ्री टी बाई फोर। अब इसमें देखिए वोल्टेज कैसी और करंट कैसा। तो यहाँ पर देखिए वोल्टेज जो है, वोल्टेज जो है वो आपकी नेगेटिव में ही है फिलहाल टाइम। यहाँ तक आप देखोगे जीरो से three T by, sorry T by two से थ्री टी बाई फोर, ये वोल्टेज नेगेटिव में ही है और करंट भी नेगेटिव में है। वोल्टेज भी नेगेटिव, करंट भी नेगेटिव, तो पावर क्या होगी, negative into negative positive, negative into negative positive. तो पावर आपके पास कैसी आई इस केस के लिए, थ्री बाई टू से थ्री टी बाई फोर तक, टी बाई टू से थ्री टी बाई फोर तक कैसी आई आपके पास पावर, पॉजिटिव। ये आपके पास पावर कैसी, पॉजिटिव। अब नेक्स्ट देखिए थ्री टी बाई फोर से टी तक, थ्री टी बाई फोर से टी तक देखिए, three T by four to T, यहां पर आप देखोगे वोल्टेज कैसी, ये ग्रीन लाइन रिप्रेजेंट करिए वोल्टेज को, वोल्टेज कैसी, पॉजिटिव, वोल्टेज कैसी आपके पास, पॉजिटिव, लेकिन करंट जो है वो नेगेटिव में है। करंट जो है वो ये वाला ब्लैक कलर जो है करंट को रिप्रेजेंट कर रहा है वो नेगेटिव में, वोल्टेज पॉजिटिव है, करंट नेगेटिव है, तो पावर आपके पास क्या होगी, V into I that is equal to negative. तो इसमें आपको क्या देखने को मिलेगा, पावर जो है वो नेगेटिव में देखने को मिलेगा। ओके, ऐसे ही ये प्रोसेस चलता रहेगा। आगे आप T by four time period के लिए देखोगे फिर से पावर पॉजिटिव, आगे टी बाई फोर के लिए देखोगे फिर से नेगेटिव, आगे टी बाई फोर के लिए फिर पॉजिटिव, नेगेटिव, पॉजिटिव, नेगेटिव। तो यहाँ से आपको दिख रहा होगा एवरेज पावर जो आएगी आपके पास कितनी आएगी, जीरो आएगी। पहले टी बाई फोर के लिए पॉजिटिव, अगले टी बाई फोर के लिए negative, zero, T by four के लिए पॉजिटिव, टी बाई फोर के लिए नेगेटिव, जीरो। तो एवरेज पावर कितनी, जीरो। एक्चुअल में यहाँ पर ये हो रहा है इसके साथ।
आया अब समझे? तो आपके पास एवरेज पावर जो होती है इन केस ऑफ Inductor वो आपके पास जीरो होती है। ओके, तो ये ग्राफ भी आपने याद रखना है। अब इसके साथ साथ एक फ्लक्स के लिए भी अगर हम इसी में दिखाना चाहें, क्योंकि इसमें फ्लक्स का भी रोल आएगा, वो भी कई बार एग्जाम में पूछ लेता है, तो वो और देख लीजिए। देखिए यहाँ से क्या होगा, जरा आप ध्यान से समझिए। जब आपने इसको सप्लाई दी, आपने इसको सप्लाई दी मतलब क्लोज सर्किट कर दिया, वोल्टेज की सप्लाई दी, करंट इसमें फ्लो होने लगा, करंट फ्लो होगा तो करंट हम देख रहे हैं यहाँ से धीरे धीरे करंट बढ़ेगा। करंट आप सिर्फ करंट वाली आप देखिए, करंट वाली लाइन देखिए, ब्लैक वाली, करंट जो है जीरो से टी बाई फोर तक इंक्रीज होगा, टी बाई फोर से फिर टी बाई टू तक डिक्रीज होगा, जीरो पे पहुंच जाएगा, टी बाई टू से थ्री टी बाई फोर फिर इंक्रीज होगा, but in again negative direction, three T by four से टी फिर से इंक्रीज होगा, ऐसे अपोजिट डायरेक्शन, सॉरी फिर से यहाँ पर ये डिक्रीज होगा, फिर से आगे जाओगे आगे फिर इंक्रीज डिक्रीज, ऐसे चलता रहता है। तो फ्लक्स के साथ यहाँ पर क्या हो रहा है, तो जैसे जैसे यहाँ से जीरो से करंट इंक्रीज होना शुरू होगा, करंट इंक्रीज होगा तो फ्लक्स भी बढ़ेगा, करंट जो है जैसे जैसे इंक्रीज होगा फ्लक्स भी इसके साथ साथ बढ़ेगा। तो इसके लिए अगर मैं फ्लक्स के लिए दिखाना चाहूँ तो करंट जब इंक्रीज होगा तो फ्लक्स भी उसके साथ साथ बढ़ेगा। तो फ्लक्स के लिए ब्लैक कलर से ही दिखा देता हूँ डॉट से। तो with in increase in current magnetic flux also increase. जब करंट डिक्रीज होगा टी बाई फोर से टी बाई टू के लिए फ्लक्स भी डिक्रीज होगा उसके साथ साथ। एक्चुअल में आपके पास होता क्या है, phi B is equal to B A cos of theta, theta थोड़े टाइम के लिए जीरो मान ले, कोस जीरो वन। बी क्या होता है आपके पास, mu naught N I, I जो आपके पास है that is आपके पास जो अगर ये कम ज़्यादा होगा तो मैग्नेटिक फ्लक्स भी कम ज़्यादा होगा, ये ज़्यादा होगा आई ज़्यादा होगा तो फ्लक्स भी ज़्यादा होगा, आई कम होगा तो फ्लक्स भी कम होगा। तो यहाँ पर आप देखोगे टी बाई फोर से टी तक करंट डिक्रीज, करंट डिक्रीज करेगा तो फ्लक्स भी डिक्रीज करेगा। टी बाई टू से टी बाई टू से three T by four current increase in negative direction, तो magnetic flux also increase in negative direction. Three T by four से टी करंट के साथ साथ फ्लक्स भी ऐसे। तो ये आपने चारों की चारों क्वांटिटीज़ के साथ आपने ग्राफ प्लॉट करना है। ये आपके पास करंट के लिए, ये आपके पास वोल्टेज के लिए, ये पावर के लिए और डॉट डॉट ब्लैक वाला फ्लक्स के लिए। ओके, तो आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कैपेसिटर के बारे में, AC voltage apply to capacitor. उसमें हम देखेंगे कि वहाँ पर आपके पास वोल्टेज और करंट के किस फेज में है, फेज डिफरेंस वहाँ पे कितना होगा, और उसके लिए भी हम फिर से वही एवरेज पावर फाइंड आउट करेंगे। Thank you.